हलो बच्चो नमस्कार प्यारे बच्चो ये टॉपिक जो आज हम करने जा रहे हैं इस टॉपिक की एक खास बात ये है कि इस से जुड़े कई सारे ऐसे कोशन्स जो आपके एक्जाम में बहुत जादा बार रिपीट हुए हैं वो इन ही टॉपिक के वदलत हुए हैं क्योंकि इन टॉपिक से सिर्व नाम और इनका कंटेंट बिल्कुल सेम जुड़कर ही आता है हर बार यानि अगर आप कोई भी कोशन्स देखेंगे माल लीजिए सॉलिनॉइड इसमें एक वर्ड आता है तो सॉलिनॉइड से रिलेटिड ही चार कोशन्स बन जाएंगे अगर आ सारे के सारे कोशन्स आपको यहां पर क्या करने हैं कवर करने और इस चैप्टर का नाम है कि मैगनेटिज्म कि क्या नाम है इसका मैगनेटिज्म हम इसे प्रॉपर तरीके से पढ़ेंगे ठीक है और वैसे इस चैप्टर का जो सौट नाम है वो मैगनेटिज्म है लेकिन अगर मैं इसके पूरे नाम को लिखूं तो इसका नाम है मैगनेटिक इफेक्ट ओफ इलेक्ट्रिक करेंट क्या नाम है मैगनेटिक इफेक्ट ओफ इलेक्ट्रिक करेंट हिंदी में विधुत धारा का चुम्बक्ये प्रभाव यह चैप्टर का नाम है बच्चो और जैसा चैप्टर का नाम है हम इसको सुरू करते हैं अब क्या है बच्चो कि आपके पास मान लीजिए एक वायर है और उस वायर में इंसुलेटिड कॉपर वायर है और इस इंसुलेटिड कॉपर वायर के अंदर हमने क्या क्या, एक end से current को flow कराया एक तरफ से क्या कराया, current को flow कराया और बच्चों याद रखना, कि जब जब ये current flow करेगा ये अपने चारो तरफ, ये अपने चारो तरफ एक field generate करेगा, जिस field में force field होगा जिस field में क्या feel होगा, force field होगा सबसे पहले ये अपने चारो तरफ कौन सी field lines बनाएगा ये क्या है field line तो कौन सी field line बनाएगा आप बताओगे magnetic field lines बनाएगा field lines बनाएगा हिंदी में चुमबकिये छेतर रेखाएं ये बनाएगा और इसके अंदर ये एक force लगाएगा जो हर समय कोशिस करेगा कि किसी चीज को मैं अपनी तरफ खीच लूँ तो बच्चो जब उस चीज को अपनी तरफ खीचने के लिए force लगाएगा तो उसे बोल जाता है उस force को बोल जाएगा जो force इसके बीच में लगेगा उस force को बोलेंगे हम magnetic force कौन सा force बोलेंगे? magnetic force ठीक है हिंदी में क्या बोलेंगे? चुम्बकिये बल चुम्बकिये बल तो बच्चो ये force लगेगा ठीक है? एक मन बच्चो वेट कीजेगा झाल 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 चलिए बच्चो अब हम सुरू करते हैं तो मैंने क्या बताया कौन सा force लगाएगा? magnetic force लगाएगा चुम्बकिये बल लगाएगा कैसे? माल लीजिए कोई iron का piece यहां पे पढ़ा हुआ है ये लोहे का टुकड़ा है हम पे पढ़ा हुआ है अब ये लोहे के टुकड़े को क्या करेगा? ये लोहे के टुकड़े को कोशिश करेगा कि मैं इसे attract कर लूँ इस लोहे के टुकड़े को क्या करेगा? attract कर लूँ लेकिन attract नहीं कर पा रहा है क्यों? क्योंकि इसकी field से बाहर है इसके field से क्या है बाहर लेकिन अगर मालनो मैं इसको ऐसा रख देता हूँ तो यह पूरी जान लगा देगा कि मैं इसको अपनी तरफ क्या कर लूँ attract कर लूँ खीच लूँ लेकिन अभी नहीं कर पा रहा है क्यों क्यों कि इसका mostly इससा बाहर है तो यही होता है बच्चो कि जब भी किसी तार के अंदर current flow करता है तो वो अपने चारो तरफ एक magnetic field lines निकालता है जिसके अंदर एक force लगता है उस force का नाम होता है magnetic force और प्यारे बच्चो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि आपने कई बार सुना होगा कि current लगने से वो तार में चिपक गया तो चिपकने का कारण क्या है वो चिपकने कारण है magnetic force जिसकी वज़े से वो सामने वाले को अपनी तरफ क्या कर लेते हैं क्हीच लेते हैं क्योंकि हमारे body के अंदर भी iron particles होते है मतलब यह ऐसा नहीं कि लोहे का टुकड़ा हमारे सरीर के अंदर गूम रहा है मतलब जो हम खाना खाते हैं उस खाने के अंदर iron के parts होते हैं जो जिसकी वज़े से हमें क्या है current feel होता है और अगर कोई ज़्यादा anchor current होता है तो यह वही सारे methods है ठीक है तो यह magnetic effect है किसकी वज़े से current की वज़े से जब कोई चीज current वज़े से उसमें क्या हो जाती है चिपक जाती है क्या हो जाती है चिपक जाती है तो जल्दी से इसको नोट कीजिए फिर मैं इसके कुछ पॉइंट से लिखवाता हूँ आपको लिखिए लिखिए Magnetic effect of current means Magnetic effect of current means इसको नोट कर लिया होगा वीडियो पॉस करके Magnetic effect of current means that a current flowing in a wire that a current flowing in a wire produces a magnetic field produces a magnetic field around it around it हिंदी वाले हिंदी वाले विदुद्धारा का चंबुक के प्रभाव का मतलब है विदुद्धारा के चंबुक के प्रभाव का मतलब है जब किसी तार में जब किसी तार में धारा प्रभाव की वज़े से जब किसी तार में धारा प्रभाव की वज़े से चुम्बुक्ये बल और चुम्बुक्ये छेत्र उत्पन होता है चुम्बुक्ये बल और चुम्बुक्ये छेत्र उत्पन होता है ठीक है जी ठीक है बच्चो चलिए अब हम क्या पढ़ेंगे अब हम क्या पढ़ेंगे अब हम पढ़ेंगे इसी में हम पढ़ने जा रहे हैं आज मेगनेटिक इफेक्ट इन बार मेगनेट दंड चुम्बक में चुम्बक ये प्रभाव ठेके जी यह है बच्चो मैगनेटिक इफेक्ट इन बार मेगनेट ठेके जी अब अब अच्चो ध्यान से सुनेंगे अब आप सभी ध्यान से सुनेंगे देखिए प्यरे बच्चो मान लीजिए यह आपके पास एक बार मेगनेट है ठेक है क्या है बार मेगनेट है बार मेगनेट बच्चो क्या है एक परकार का पर्मानेंट मेगनेट भी हो सकता है और टेंपररी मेगनेट भी हो सकता है लेकिन mostly bar magnet जो है वो permanent magnet बनाई जाते हैं और बच्चो दुनिया के हर magnet के पास दो पोल होते हैं एक होता है north pole और एक होता है south pole हिंदी में उत्री धुरूफ और दक्षिनी धुरूफ N मतलब north pole उत्री धुरूफ और S south pole दक्षिनी धुरूफ और बच्चो जैसे ही अब मैं आपको बता दो magnet के चारो तरफ एक magnetic field होती है एक चारो तरफ क्या होती है magnetic field तो इसका एक बच्चो practical है बार magnet का आप क्या कीजिए iron fillings लीजिए iron fillings क्या होती है iron fillings का मतलब हुआ बच्चो कि लोहे का बुरादा मतलब जब लोहे को घिसा जाता है तो उसके छोटे छोटे बिल्कुल बारीक बारीक पीस जैसे लकडी को घिसने पर लकडी का बुरादा मन जाता है उसी तरह लोहे का बुरादा iron fillings और उन iron fillings को लेकर जब इसके उपर डाल देंगे आप किसके उपर बार magnet के उपर तो आप देखना आपको साफ बिलकुल ऐसी लाइने दिखाई देंगी जो आप खुद यहां पर diagram के थुरू देखेंगे तो वो लाइने आपको कुछ इस परकार की दिखाई देंगी बच्चों वो लाइने यानि जो magnetic field lines होंगी वो कुछ इस तरीके की दिखाई देंगी आपको देखने हैं आप सब इस तरह की magnetic field lines दिखेंगी ठेक हैं बिलकुल आइरेन फिलिंग्स इसकी तरह ऐसे आसपास चिपके वो दिखाई देगा और जो सबसे ज़्यादा आपको अट्रेक्ट दिखाई देगा जहां पर सबसे ज़्यादा आइरेन फिलिंग्स चिपके होगे वो कहां पर होंगे बच्चों पोल्स पर कहां पर सबसे ज़्यादा चिपके होगे पोल्स पर आइरेन फिलिंग्स सबसे ज़्यादा चिपके होगे मतलब इसकी तीन खास बात ह हैं बच्चो पहली पहली क्या खास बात है बच्चो कि अगर आप से पूछे कि मैगनेट के बाहर मैगनेट के बाहर आउट साइड दा मैगनेट मैगनेटिक फील लाइन कैसे ट्रेवल करती हैं तो याद रखना Magnetic Field Lines हमेशा North से South की तरफ जाती है हमेशा किदर से किदर जाती है North से South की तरफ North से South की तरफ तो आपको बताना है Magnetic Field Lines गोज तो वर्ड्स तो वर्ड्स नॉर्थ टू साउथ पोल नॉर्थ टू साउथ पोल हिंदी में क्या बोलेंगे चुम्बक्य छेतर रेखा है चुम्बक्य छेतर रेखाएं उत्तरी से दक्षिनी धुरूव की तरफ गती करती है हें गतीए ठीक है सेकंड सेकंड बच्चो अब क्या नोटिस कर रहे हैं कि सबसे जादा strength बार मेगनेट के अंदर सबसे जादा finest बार मेगनेट के अनदर या किसी ओअ मेगनेट के अंदर कहां पर होती पट्चो पॉल पर होती है आप देखरों कहीं से भी निकल पोल पर आके मिल रहे हैं कहीं से भी निकल रहें पोल पर आके मिल रहे हैं मतलब पोल से निकलना पोल पर मिलना पोल से निकलना पोल पर मिलना मतलब सबसे ज्यादा मैगनेटिक कि स्ट्रेंथ कहां पर होती बच्छो पोल पर तो हम लिखेंगे लिए the higher the higher magnetic strength strength is on poles in on poles मतलब क्या सबसे अधिक चुम्बुकिये बल दुरूफ पर होता है कहां पर होता है दुरूफ पर होता है समझ मारी बच्चो कहां पर होता है दुरूफ पर होता है और तीसरी important बात बच्चो क्या देख रहे हो आप कि यह magnetic field lines कहीं पर भी एक दूसरे को cut नहीं कर रही है क्या कर रही है parallel जा रही है क्या जा रही है parallel मतलब कहीं पर भी एक दूसरे को क्या नहीं कर रही cross नहीं कर रही काट नहीं रही है तो हम बोलेंगे all magnetic field lines all magnetic field lines are in parallel are in parallel ठीक है जी सभी चुम्बक किये छेतर रेखाएं समानतर होती है क्या होती है समानतर होती है तो जल्दी से बच्चों इसको नोट कीजी आप लोग फिर मैं इसके कुछ exception point भी आपको पढ़ाता हूँ ठीक है फिर धीरे इसके points भी लिख पाऊंगा मैं जल्दी से नोट कीजी जल्दी से नोट कीजी कर लिए नोट बच्चों चलिए अब आगे का देखेंगे जरा बस वीडियो पाऊस करके सुरू हो जाया ना ठीक है अच्छा अब हम पढ़ेंगे इसकी कुछ conditions अब हम क्या पढ़ेंगे इसकी कुछ conditions पढ़ेंगे और फिर कुछ points लिख वाँगा मैं आपको ठीक है तो यह मैंने आपको क्या लिखवाया अभी जो मैंने लिखवाया था वो क्या लिखवाया था यह लिखवाया था मैंने आपको रोको व को बार मेगनेट के बारे में प्रोपटी यह वर merge थी अब क्या लिखेंगे हम लों ऊफिर भाई अब हम लिखेंगे एसके कुछ है सेप्शंच के इसके कुछ 9 एक्सप्शन एक दो पढ़ लेते हैं exceptions नहीं बोलेंगे इसके कुछ और मतलब कह सकते हो properties और कुछ properties है इसके और भी गुणधरम है ठीक है बच्चो पहला यानि गुणधरम के related question properties से related question question number first हमने कहा कि magnetic field lines parallel होती है तो आप से question पूछेगा क्यों क्यों वो parallel होती है कट क्यों नहीं करती तो हम यहां कहेंगे why do all magnetic field lines why do all magnetic field lines why do why do not why do not all magnetic field lines कट इच अदर सभी सभी चुम्बकिये छेतर रेखाएं एक दूसरे को क्यों नहीं काटती चलो भाई पता करते हैं इसके बारे में बच्चों आपको अच्छे से बता है कि बार मैगनेट का magnetic field line या किसी magnetic field line नौर्थ से सुरू होता है साउथ पे खतम होता है यही सीखा हमने अब यह बोल रहा है कि एक दूसरे को काटती क्यों नहीं है भाई अब खुद सोचो ना अगर यहां से एक और लाइन निकलती है और इसको काटती है इसको ऐसे काटती है तो भाई इनका जो particular direction है वो तो क्या हो जाएगा वो तो कट जाएगा ना क्योंकि इनने magnetic field line ने ये कहना है कि हम जब भी travel करेंगे एक particular direction में करेंगे एक निश्ची दिशा में करेंगे जो कि क्या है नौर से साउथ की तरफ है लेकिन अगर यह इसको काटती है तो भाई ये क्या हो जाएगा ये अपने particular direction से भटक जाएगी और particular direction की भटकने की वज़े से एक से ज़ादा है ना more than one more than one direction आ जाएगी more than क्या जाएगी बच्छो one direction आ जाएगी और जब more than one direction आ जाएगी एक से अधिक दिशा आ जाएगी तो ये magnetic field line की property को क्या करेगा क्या करेगा बच्छो भाई उसका contradict करेगा उसका विरोध करेगा इस वज़े से ये एक दूसरे को नहीं काटती तो answer is only in a one direction in a particular direction magnetic field lines go towards up towards a particular direction towards a particular direction which is north to south which is north to south and if they cut each other and if they cut each other they cut each other then then it goes then it goes more than one direction then it goes it goes more than one direction which is the contradict of which is the contradict of properties of which is the contradict of properties of magnetic field lines properties of magnetic field lines Hindi wali liekhenge Chumbukye Chhetr rickhayen Chumbukye Chhetr rickhayen Eek Nishji Dishah Me Gatiy Kerti Hain Eek Nishji Dishah Me Gatiy Kerti Hain Or Yadivahe Or Yadivahe Eek Se Adik Or Yadivahe Eek Se Adik Dishah Me Gatiy Kare Yadivahe Eek Se Adik Dishah Me Gatiy Kare Yad Summer Chumbukye Chhetr rickhayen енной Yadivahe Ya Chumbukye Chhetr rickhayen Yadivahe Eek кі qate तो यह गुण धर्म की अभेलना होगी तो यह गुण धर्म की अभेलना होगी ठीक है जी चलिए सेकंड पॉइंट अब क्या है अब सेकंड पॉइंट अगर आप से पूछ ले कि what is the direction of magnetic field lines inside the magnet ठीक है धंड चुम्बक inside the bar magnet गाइस के भीतर खुम्बक की छेतर रेखाओं की दिशा कि 118 चैश्व रेखाओं की दिशा क्या होगी ठीक है चुम्बक के छेतर रेखाऊंगी दिशा क्या होगी अरे बच्चो खुदी सोचो ये कोशन ना कई एक्जाम्स में कन्फ्यूजन पैदा करने के लिए बनाये गया है बच्चे ने क्या पढ़ा भाई कि भाई नौर्थ से साउथ डारेक्शन होती है नौर्थ से साउथ डारेक्शन होती है किसकी? मैगनेटिक फील्ड लाइन की लेकिन बच्चा ये भूल जाता है कि भाई यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ इनसाइड चुम्बक के भीतर ठीक है? इनसाइड दा मैगनेट पूछा है और अगर इनसाइड दा मैगनेट पूछे तो भाई ये इससे क्या होगा? यहाँ से घूमके ऐसे चल रही है तो भाई इनसाइड दा मैगनेट क्या होगी? साउथ डो नौर्थ यानि इनसाइड दा मैगनेट आंसर क्या होगा बच्चो? साउर्थ से किस तरफ नौर्थ की तरफ आंसर के लिखाओगे साउर्थ टू नौर्थ दक्षनी दुरूफ से उत्री दुरूफ की तरफ दक्षनी दुरूफ से उत्री दुरूफ की तरफ चलेगा दक्षनी दुरूफ से उत्री दुरूफ की तरफ चलेगा अज़े वच्छों कि देखे चलिए एक करके अब मैं कुछ लिखवार हूं आपको वह लिखना शुरू कीजिए ठीक है लिखे नोट नमबर वन लिखे नोट नमबर वन पहला अ मैगनेट इसन अब्जेक्ट अ मैगनेट इसन अब्जेक्ट a magnet is an object which attract which attract the piece of iron the piece of iron steel a magnet is an object which attracts piece of iron steel nickel and cobalt मैं लिख देता हूँ अगर बोलोगे तो iron steel nickel और cobalt magnet इन चारों को attract कर सकता है iron को भी steel को भी nickel को भी cobalt को भी इन चारों को attract कर सकता है ये question कई बार exam में देखा है मैंने कि पूछा गया है कि भई जैसे चार option दे देंगे iron steel nickel और aluminum ये चार option दे दी है कहेंगे बताओ इन में से कौन magnet को attract इन में से कौन सा metal या कौन सा substance magnet दोर attract नहीं किया जा सकता magnet इसको attract नहीं कर सकता तो मुश्टली बच्चे क्या कहेंगे iron, aluminum, वहाई ये सब nickel पर लगा देते हैं, steel पर लगा देते हैं mostly बच्चे steel पर लगाते हैं लेकिन ध्यान रखना iron, steel, nickel और कोबाल्ट इन चारों को attract करता है आकरसित करता है कौन? magnet? कुछ को नहीं करेगा aluminum को नहीं करेगा तो इस तरह के questions कई बार exam में पूछे गए हैं तो आपको इन साब बातों का ध्यान रखना है ठीक है बच्चो? चलिए आगे लिखेंगे आगे लिखिए ठीक है? हिंदी वाल लिखेंगे पहले हिंदी वाल लिख लो एक चुमबक एक चुमबक लोहे श्टील निकल इसको हिंदी में कहता है निकल और कोबाल्ट के और कोबाल्ट के हिस्सो को आकरसित करता है आकरसित करता है ठीक है? चलिए नेक्स्ट लिखेंगे मैगनेटिक फिल्ड लाइन्स की डेफिनिशन लिखेंगे लिखेंगे इस प्रेंटिक फिल्ड के नीचे हिंदीवाले लिखेंगा फिर मैं बता दो हिंदी वाले लिखो कि चुम्बक के आसपास का वैच हेत्र कि चुम्बक के आसपास का वैच हेत्र जहां चुम्बक के बल आरोपित होता है उसे चुम्बक के छेतर कहते हैं अगली लाइन में लिखेंगे अगली लाइन में लिखेंगे अगली लाइन में लिखेंगे अगली लाइन में लिखेंगे of the magnet and and on the South Pole of the Magnet ठीक है हिंदी वाले चुमुक्य छेत्रे खाएं हमेशा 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 चुमुक्य छेत्रे खा टॉपिक लिए लिए टॉपिक लिए लिजिए बच्छो मेंगनेटिक फिल्ड पैटर्न्स मेंगनेटिक फिल्ड पैटर्न्स प्रोड्यूस बाइ करेंट केरिंग मेंगनेटिक फिल्ड पैटर्न एक मिन बच्छो हाँ जी लिखेंगे बच्चो लिखें हिंदी वाले हिंदी वाले लिखिए चुम्बुक्य छेत रेखाएं ने ने ऐसा मतले लिखेंगे ना सोरी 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 बच्चो काटना धारवाही चालक में धारवाही चालक में धारवाही चालक में अलग-अलग अकार के अलग-अलग अकार के चालक में अलग अलग अकार के चालक में चुमूक्प के छेत रहाए अलग अलग चालक में चुम्प के छेत रहाए ठीक है जी चलो तीन टॉपिक यह इसके अंदर लेकिन आज मैं एक कराऊःउगा नेक्स्ट लास में आपको यह सारी चीजें खतम कर स्ट्रेंट करेंट करेंग वाइर पहला सुसेधे current carrying wire सीधे धारा सीधा धारा वाही चालक सीधा धारा वाही चालक चलिए बच्चो शुरू करते हैं बच्चो मान लीजिए यह है आपका एक वायर और current जा रहा है इसमें downward से upward ठीक है थोड़ा नीचे बना देते हैं मान लीजिए इस point पे मैं magnetism बना रहा हूँ वैसे तो magnetism हर point पे बनेगा लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ यह है अब आपसे पूछा गया कि अगर current downward से upward जा रहा है नीचे से उपर जा रहा है तो बताइए magnetic field line की magnetic field line की direction क्या होगी magnetic field line की चुम्बुक्य छेत रेखाएं यह कौन है बच्चो magnetic field line चुम्बक किये छेतर रेखाएं इनकी direction क्या होगी इनकी दिशा क्या होगी direction पूछा है तो बच्चो इसके लिए हमारे एक भाईया है Maxwell कौन से Maxwell भाईया है उन्होंने यह बताया कि आप अपने हाथ को ऐसे लीजिए सीधे हाथ को राइट हैंड को यह ध्यान रख्येगा कौन से हाथ को बताये नोंने, right hand, सीधा हाथ, जिसे हम दाया हाथ बोलते हैं, ऐसे लीजिए, current कहां जा रहा है, नीचे से उपर, तो अंगूठा दिखाईए, इस अंगूठे का मतलब है, कि नीचे से उपर जा रहा है, कहां जा रहा है, नीचे से उपर, और अपने हाथ को, अपने आँखों के नीचे ऐसे देखिए, अब आप देखेंगे कि, अंगूठा नीचे से उपर की तरफ इसारा कर रहा है, कि मतलब current, current को कौन इसारा कर रहा है, thumb, अंगूठा, अंगूठे ने किसका इसारा किया, current का, अब अपने हाथ को देखिए, किसका हाथ को, जो यह ऐसे किया आपने, तो यह हाथ इस तरीके से बंधा हो दिखाई दिया, है ना, जब यह हाथ इस तरीके से बंधा हो दिखाई दिया, तो अब इसकी direction, आपको किससे चेक करनी है, गड़ी के साथ, अब आप यह देखिए, कि आपका जो हाथ बंधा हुआ है, वो गड़ी के उल्टी दिशा में बंधा हुआ है, यह गड़ी की सीधी दिशा में, यानि जिस तरफ गड़ी, टिक टिक कर रहा है, उस दिशा में मुढ़ रहा है, तो हमने जब ऐसे किया, तो मेरे को दिख रहा है, यह इस तरफ मुढ़ रहा है, इस तरफ मतलब गड़ी की उल्टी दिशा में, यानि जो magnetic field lines, जब नीचे से उपर जाएंगी, तो क्या रहेंगे भई, anti-clockwise, कैसा direction रहेगा बच्चों, anti-clockwise, तो आपको बताना है, कि magnetic field lines का, straight conductor में, जब current नीचे से उपर जाएगा, तो कैसा होगा, anti-clockwise direction होगा, कैसा direction होगा, बच्चों, इसकी जो दिशा होगी, इसकी जो दिशा होगी, वो anti-clockwise होगी, किसकी? magnetic field lines की, किसकी? magnetic field lines की, और magnetic field lines को, हिंदी में कहते हैं, magnetic field lines को, हिंदी में कहते हैं, sorry, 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 magnetic field lines को, हिंदी में तो चिंब के शेतर रिखाए कहते हैं, anti-clockwise, anti-clockwise, को हिंदी में कहते हैं, क्या कहते हैं, बच्चों, वामवर्थ, क्या कहा जाता है बच्चों, वामा वर्त क्या का जाता बच्चो वामा वर्त दिशा कौन से का जाता है वामा वर्त दिशा ठीक है और बालो यही चीज clockwise हो जाए तो यही चीज क्या हो जाए clockwise हो जाए फिर क्या कहेंगे इसको दक्षिना वर्त अभी बतातों कैसे देखो ये सारे नियम किसे ने दिये है Maxwell भाईया ने और किसके हिसाब से Right Hand Rule के अब माल लो फिर से आपके पास एक सीधा वायर है अब की बार करेंट कहां से आ रहा है Upward to Downward उपर से नीचे आ रहा है और माल लीजे इस पॉइंट पर मैंने Magnetism उठा लिया अपने हाथ को देखेंगे तो किस तरफ जिस तरफ घड़ी मुड़ रही है उस तरफ मुड़ता वह दिखाई देगा मतलब Clockwise दिखाई देगा कैसा दिखाई देगा Clockwise दिखाई देगा अब की बार direction कैसी होगी Clockwise और हिंदी में क्या कहते है इसे दक्षिनावर्थ क्या कहते है बच्चो दक्षिनावर्थ तो यही हमारा बच्चो क्या है Straight Conductor है ठेक है और Straight Conductor में नीचे से उपर और उपर से नीचे अगर जाएगा तो Current कैसा होगा Homework के लिए मैं आपको ये दे रहा हूँ Homework के लिए मैं ये आपको दे रहा हूँ कि अगर Current Left to Right जाएगी तो क्या Direction होगी और अगर Current Right to Left होगा तो क्या Direction होगा यह मुझे Next Class में आप लोग बताईएगा कि आखिरकार Left to Right जाने पे या Right to Left जाने पे Current पे ये Magnetic Effect की Direction कैसी होगी कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं Note कीजिए अब जो लिखवा रहा हूँ लिखिए लिखिए इसको वीडियो पॉस करके पहले उतार लीजिए फटा फट वीडियो पॉस कर रहो उतारो इसको कर लिए Note अब लिखो अब लिखो according to Maxwell rule according to Maxwell rule sorry law rule नी law according to Maxwell law he says that he says said that he said that if current if current goes in straight wire if current goes in straight wire downward to upward downward to upward downward to upward downward to upward then the direction of magnetic field lines then the direction of magnetic field lines is anti-clockwise is anti-clockwise is anti-clockwise is anti-clockwise Hindi wale maximal Maxwell边 Maxwell Maxwell Michigan Maxwell as Maxwell right-hand rule Maxwell right-hand rule Maxwell किसी सीधे धारावाही चालक में धारा नीचे से उपर की तरफ जाए धारा नीचे से उपर की तरफ जाए तो चुम्बुके छेतर रेखाओं की दिशा तो चुम्बुके छेतर रेखाओं की दिशा चुम्बुके छेतर रेखाओं की दिशा Vama Varth होती है क्या होती है Vama Varth होती है ठीक है English वाले लिख लेंगे English वाले लिख लेंगे इसका clockwise का कैसा लिखेंगे According to Maxwell right hand rule या law According to Maxwell right hand law लिख लो लिख लओ जल्दी According to Maxwell right hand law He said that He said that if current goes in a straight wire, current goes in a straight wire, goes in a straight wire, from upward to downward, from upward to downward, from upward to downward, then the direction of magnetic field lines, then the direction of magnetic field lines is clockwise, is clockwise, Hindi wale, Maxwell's के दाहिने हस्त्नियम अनुसार, मैकस्वेल के दाहिने हस्त्नियम अनुसार, मैक्सवल के दाहिने हस्तिनियम अनुसार जब धारा किसी सीधे चालक में जब धारा किसी सीधे चालक में उपर से नीचे आती है तो चुम्बक के छेत रेखाओं की दिशा तो चुम्बक के छेत रेखाओं की दिशा चुम्बक के छेत रेखाओं की दिशा दक्षिना वर्त हो जाती है दक्षिना वर्त हो जाती है ठीक है जी बच्चो क्या हो जाती है दक्षिना वर्त हो जाती है तो ये आपको होमवक में दिया है कोशिश कीजेगा नेक्ट क्लास में मिलते हैं इसके आगे का टॉपिक करेंगे चलिए बाई